वाल प्राइन अगला कौन है? सामने आव! तो क्या यहाँ कोई नहीं है जो मेरे साथ एक फ्रेंडली मैच खेल सके? कहीं तुम इससे डर तो नहीं गए ना? ये तो बस स्लग्स हैं! गलत! वो सिर्फ स्लग्स नहीं है, वो असल में गूल्स है! ओ, कहीं तुम वो नहीं, शेन तो नहीं, मुझे सबक सिखाने आये हो! मैं भी तुम से मिलने के लिए बेताब था! उन गूल्स को यहाँ नहीं लाना चाहिए था, और नहीं तुम ही आना चाहिए था! एक के मुकाबले चार, यह तो बहुत नाइंसाफी है! वियन तो तब ही खत्म हो गए थे, सी सी शक तुमने डाप्टो ब्लैक्स इन गूल्स को लाने की सोची! मेरा एक ही स्लग्स तुम चारों के स्लग्स के बराबर है! और अब मेरे तुम सब को छोलूंगा नहीं! क्रीfrुआ के अब तुमाइए! प्रुमर करें नहीं! एक, प्रुमर के लए धने講श। प्रुमर के बराबर एक, प्रुमर के तुमर के गघए! है ही ! प्रुमर के आफ के लिए ! एक आखरी मौका देता हूँ सी सी तुम चुप-चाप जाना पसंद करोगे या फिर हमसे मुकाबला करके सच में ओहो छोड़ो भी ट्रिक्सी यह मत भूलो कि यह हीरो है हुआ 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 तुम्हें चक्कर तो नहीं आ रहे अब इससे तुम पागल हो जाओगे उसे रोकना होगा कोई बात नहीं क्या तुम्हें देखा कि उसके बूस्टर कितने वेज हैं और उसके पास गोस भी है हम उसका मुकाबला नहीं कर सकते हां दोस्त हम में से सिर्फ तुमने उसके साथ मुकाबला किया है और उसका नतीजा भी कुछ खास नहीं था याद है ना अकर तुम मेरी हिम्मत बढ़ा रहे हो तो बात नहीं बंद रही पर कोई बात नहीं मेरे पास एक आइडिया है अब देखो तो आज यू नहीं एलाई उससे फिक स्टिंग कर रही है उस गोल की मुकाबले वो टिक नहीं पाएगा और देखते जाओ बस इसी वज़ा से हमारी जीत होगी यह कितना पत्बुदार है और बेवगूफ भी तुम्हें पता होना चाहिए था कि यह तुम्हें हरा देगा यह तो मेरा प्लान था जहां तक मेरा ख्याल है अब तुहारे पास दो ही रास्ते हैं यहां तो तो मुझ पर हमला करो जिसके बार मेरी दोस्तों में नहीं चोड़ेगी या फिर चुप चाप यहां से चले जाओ बोलो क्या करोगे अच्छी चाल थी बच्चे तुमसे काफी हफतों तक बद बुआएगी मुझे कोई फरक नहीं पड़ता हमें पड़ता है पहले तो तुम्हें एक बहतरीन स्लक्स लिंगर हुआ करते थे अब क्या हो गया तुम्हें मुझे एक मौका मिला और मैंने उसे ले लिया और सिर्फ मैं अकेला नहीं हूँ जो डॉक्टर ब्लाक के साथ है नया शेन भले ही वापस आया हो पर तुम डॉक्टर ब्लाक और उनके गूल्स का सामना कभी नहीं कर पाओगे और तुम्हारी वो शेन की छुपने की जगह कैसी है अच्छी तो है ना तुम किस बारे में बात कर रहे हो सीसी ओ कुछ नहीं मैं तो बता रहा था कि जब मैं इन लोगों को अपना हुनर दिखा रहा था तब मेरे कुछ दोस्तों ने तुम्हारे लिए री डेकॉरेशन किया है ऐसा समझ लो कि ये एक तौफ़ा है उसकी तरफ से जिसने मुझे ये दिया हाई डेक चलो ये उन्हें अच्छा नहीं किया वाँ अच्छी ख़वर है मेरे चाइना मेड अनबरेकबल डॉल सही सलामा थाई अब मैं उनको नहीं छोड़ूगा बदला ऐसा करके डॉक्टर ब्लाक ने हमें चुनोती दी है लगता है उन्हें नहीं पता हम ऐसे छोटी बातों से नहीं डरते तो बताओ प्लान क्या है हम भी अब चुप नहीं बैठेंगे लेकिन पहले हमें टूटी-पूटी चीजों को ठीक करना होगा जानते हुए इसका मतलब क्या है हम जा रहे हैं बाटन एंड स्पिंग स्टो में वाव समझ में नहीं आ रहा कि कहां से शुरू करूँ तुम मुझे पता है इनके पास फरनीचर से लेकर लेटिस ब्लास्टर तक लेकर सब कुछ है तुम्हारे मेकानिकल बीच के लिए यहां कस्टम पार्ट भी मिलेंगे तुम्हें गियर हेड मेकानिक हो क्या तुम हमें अपनी चीजे सेलेक करने में मदद करोगे हाँ बिलकुल इससे काम चल जाएगा जो भी चाहिए था वो हमने ले लिया और कुछ अपग्रेड़िद ब्लास्टर भी जो कि हमें आगे बहुत काम आएंगे सिर्फ एक सवाल क्या हमारे पास इतना सोना है सोना नहीं चलेगा सिर्फ स्लक्स तुम्हारे पास तो अच्छे खासे हैं नहीं बिलकुल नहीं हम किराने का सामान नहीं खरीद रहे इलाए अगर कुछ कीमती पाना है तो बदले में कुछ कीमती खोना भी पड़ेगा मुझे लगता है कि हम बगेर इन चीजों के भी काम चला लेंगे लेकिन मुझे अपने स्लक्स चाहिए और ब्लैक का क्या उसके पास पहले से ही वो ताकतवर गूल्स हैं अगर हमने इन्हें नहीं लिया तो उसका सामना कैसे करेंगे यह इसलक्स मेरी टीम का हिस्टा है और मैं इने खोना नहींचाता देखा एला इसलिए इसलिए इसल्क्स से जयाना नोचती नहीं करनानी चाहिए मैं समझ सकती हैं कि स्लक्स तुम्हार अली कितने कीनती हैं पर कभी-गभी हमें भी कुर्बानिया देनी पड़ती हैं हम सब ने दी है मुझे इस बात का बहुत अफसोस है तुम बहुत अच्छे से लग रहे हो जूल्स पर हमें ये हथियार चाहिए लेकरो वाँ इससे काम चलेगा तुम ये सब ले जा सकते हो तुम चाहे किसी के भी साथ रहो वो तुम्हारा हमेशा ख्याल रखेगा शायद हम फिर मिलेंगे मुझे नहीं लगता दरावनी पहाड़ी हमें समल कर चलना होगा जी दोस्तो मैं कुछ सोच रहा था नेरे कारनामों के बारों भी सोच रहे हूंगे न हमने गलती की तो तुम मेरी ट्रैकर कला पे उगली उठा रहे हूं क्याहा मैं जूल्स के बारे में बात कर रहा हूं अच्छा हमें वो सौढ़ा करना ही नहीं चाहे था हम इस बार में पहले भी बात कर चुके हैं, अगर ब्लाक का मुकाबला करना है, तो हमें बहतर हतियार चाहिए, और बहतर हतियार के लिए, कभी-कभी हमें एकाथ सलक को कुर्बान करना ही पड़ता है, हमें वापस जाकर उसे लाना चाहिए, पाता नहीं इसे, उन सलक्स के वापस है नहीं मुझे मेरा जूल्स वापस चाहिए सारी बच्चे यह पॉसिबिल नहीं होशिस तो की थी तुम समझे नहीं प्रॉंटो वो दुकांदार जरूर कुछ चुपा रहा है और ये मैं पता लगा कर रहूंगा एक साज़िश क्यों बात है कि साइड में हड़ जाओ इसके लिए बहुत भूनर चाहिए और इसे बड़े आराम से करना पड़ता है यह तो मैं भी कर सकता था यह तो हजारों की कादात में है पर यह सब यहां क्या कर रहे हैं बिजनस अच्छा नहीं चल रहा है पर फिर भी मेरे पास यहां कई फर्स क्लास स्लग्स हैं कुछ पावरफुल स्लग्स भी है जिने ट्रेनिंग भी में है ठीक वैसे ही जैसे डाक्टर ब्लेक को पसंद है इन्हें काडी में रख दो यह सब डाक्टर ब्लेक करवा रहा है और शर्द लगवालो वो इनसे ही खतरना गुल्ज बना रहा होगा अच्छा पर उसे जूल्च नहीं मिलेगा या इन में से कोई भी स्लग चलो हम तुम्हें यहां से बाहर निकालेंगे वो स्लग तुम्हारा नहीं है किस ने कहा डॉक्टर ब्लेक ने मुझे तो यहां नहीं देख रहे हैं और एक बात याद रखो तुम अकेले हो और हम बहुत सारे तिलू रखब वैसे तुम हो कान लोग मुझे यपलोस नाचो कहते हैं ठीक है नाचो तुम्हारे पास अब दो रास्ते हैं या शायत तीन वहा बहुत बहुत सुन्गित क्योंकि तुमने जो पकड़ा है वो मेरा पाऊ है तो भी ठीक है ठीक है तुमने हमें हरा दिया अब चकरोगे घबराओ मत जूल्स मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा तुम डॉक्टर ब्लैक के साथ सौधा कैसे कर सकते हो बहुत सारे लोग करते हैं बच्चे हम उसे मना भी नहीं कर सकते वैसे भी वो सिर्फ स्लक्स हैं मुझे लगता है तुम जानते नहीं वो उनके साथ क्या करता है और मुझे जानना भी नहीं है हमें जूल्स को वापस लाना ही होगा और बाकी स्लक्स को भी इससे पहले कि वो ब्लैक उन्हें गूल्स बना दे मतलब हम सीधे डॉक्टर ब्लैक के कैसल में जा रहे हैं वैसे भी हम उसे एक चेतावनी तो देना चाहते थे ये हमारे लिए सही मौका है कौन हो तुम एलाइश शेन मैं यहां डॉक्टर ब्लैक से मिलने आया हूँ यहीं रुको जानो जी मेरे पिछे आओ अंदर जाओ ब्लैक कहा है वो नहीं बता सकता बताओ मैं तुम्हारे लिए काम करो और मैं तुम्हें स्लक्टरा का सबसे खतरनाक होतियार दूंगा और मैं जानता हूं कि तुम करने में विश्वास रखते हो बोलने में नहीं मेरी ही तरहा करते हो तो मैं साफ-साफ बतादू मेरे आवर कोई सद करो और सद करो और सद करो तो चलो दोस्तों हमें इस लख्ष को जल्दी यहां से निकाल देना चाहिए एक प्राब्लम है जूल्स यहां नहीं है हमने देर कर दी तो क्या तुम हमेशा से एक हेंच्मन बनना चाहते थे या फिर यहां आकर तुम्हें ऐसा सब करना पड़ा खेर छोड़ो क्या तुम्हें पता है कि ब्लाक कब आएगा हाँ मैं जानता हूँ मैं अच्छानक बिन बुलाया आगया पर वैसे भी मुझे पता था तुम आओगे पता नहीं मैं एलाय को जोन्स के बारे में कैसे बताऊं तुम्हें कैसे हो दोस्ता खत्म कर तूने अवे यहां से निकर रहा होगा पास लग्स को पिना लिये नहीं परसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे लोक्तर ब्लाक के स्लक्स बाग रहे हैं वापस लाओने मौरस हमें अकेला छोड़ा तो चलो अब सीधे बात करते हैं तुम्हें पता है न कि मैंने तुम्हें यहां क्यों बुलाया है अधी बुलाया है शायद मुझे तक तुम्हारा ये बुलावा आईा ही नहीं पर तुम्हें वो मेसेज तो मिला था ना जो मैंने तुम्हारे लिए छोड़ा था उसी के लिए तो तुम आए हो है ना शायद मैं दर असल यहाँ अपने स्लक्स वापस लेने आया हूँ सच में तुम इसी को ढून रहे हो ना जूल्स दोबारा सोच लो बहुत अच्छे यह चाहिए तो मेरे साथ आओ मैं इसे और शक्तिशाली बना सकता हूं अब कि अ कि अ हाँ यह तो कमाल का खिलाडी है क्या तुम्हें सच में लगा कि तुम इतनी आसानी से मेरे ही घर आकर मुझे हरा दोगे हाँ सोच रहा हूं अच्छा होता अगर वो अपक्रेट मेरे साथ होते हैं वाउ हाँ कर दो और दो तुम्हें कि देखो इलाइब ब्लैक से लड़ रहा है वो भी मेरे बागाए यह वैसे ऐसा कुछ होना नहीं चाहिए था पर कभी कभी बेटे भी अपने पापा जैसी गल्टी करते हैं अच्छा है हम सब यहां है तुम्हारे दोस्त एक और चेन को खत्म होते देखेंगे और बाद में खुद भी खत्म हो जाएंगे आए रसे और करते हैं अप आए इसे शर्ड़ एर बाद में खत्म हैअ अवारे वैरे वैर bonito करते हैं लाद में खत्राह खत्म हैं ुएहाले वैरे वैरे गदहाई ग carved जो बिन कीज़ए बोपी, उनके स्लक्स बहुत पावफुल है, पर मैं जानता हूँ कि तुम भी कुछ कम नहीं हो, तुम है अपने स्लक्स पर हद से ज्यादा भलोसा है, ये इंफरनर्स तुम्हारे काम नहीं आएंगे, वो तो हम देख लेंगे, हमें यहां से निकलना होगा बोपी, अब दिख अपना कमाल, आपकी दीवार, क्या बात है वोपी, तुमने दिखा दिया कि तुम क्या कर सकते हो, अब हमें यहां से निकलना चाहिए, तो फिर तेर किस बात की, जाओ, उन्हें दूसरी तरफ से पकड़ो, नहीं, जाने दून है, वो अब समझ गया होगा, इलाए शेन अब यहां जल्दी वापस नहीं आएगा, उसे सबक क्यों नहीं सिखाते, जरूर सिखाएंगे, सबको सिखाएंगे, पर आब उसके लिए इतना समझना काफी है, कि डॉक्टर ब्लाक से कोई भी शेन नहीं चीच सकता, वैसे वो इतना भी बुरा मुकाबला नहीं था, तुम सबने कमाल कर दिया, सच में ब्लाक गलत था, हमारे सलक्स भी उनका मुकाबला कर सकते हैं, अगर हम ब्लाक का मुकाबला करके उसे हराना चाते हैं, तो हमें सलक्स चाहिए, बहुत सारे, उन्हें ट्रेनिंग की जरूर और अगर हम मिलकर एक टीम की तरह काम करें तो बड़े बड़े काम कर सकते हैं जी वो क्या है प्रॉंटो का रूम साफ करना और क्या कौने मेरे साथ हां अरे कोई तो तुम में से मेरा साथ दो जी कभी तो मेरी बात मारा करो जी संभलकर कौर्ड हम पिलकुल उनके ऊपर है ठीक कहां सॉरी यहां तो कोई भी नहीं है चलो मैं जरा इसके नीचे देखता हूँ फ्रॉस्ट क्रॉलर्स पता है इलाई वो भयानक हो सकते हैं और वो और भी भयानक हो जाते हैं जब हंड़िट मायल्स पर आवर तक में वहां का हो तो बुझे भी कुछ कहना है और वो अई कि यह तक क्रेट प्रंट तुम्हें लेकर आया हैँ पहले हमें उनमें से एक को तो पकड़ना होगा मैं जाल लाती हूं मेरे प्लास ग्लव्स हाई कैसा होगा अगर हम उनसे सीधे बात करें क्या कैसे हो दोस्तों मैं कुछ पावफुल स्लक्स को ढूंड रहा हूं अपनी टीम में शामिल करने के लिए जैसे कि तुम अब मैं उसे फगर लूगा अब मैं उसे फगर लूगा अब रॉन्टों नहीं है ओ-ओ घब्राओन अको कुछ नहीं होगा वो सब स्लक्स एक साथ ट्रांसफाम हो गए तो बहुत ही बुरा होगा दोस्तों अब यहाँ ठंड बहुत बढ़ रही है बढ़ो यहाँ से स्लक्ति माझ फुराँ स्लक्ति माझ स्लक्ति माझ व तो स्लक्ति अब हम लोगा नहीं बचेंगे नहीं हम बचेंगे अरे अरे जल्दी चलो सुस्ताद बिना किसी काम दे आव मेरा बतलब है तेज और हवा से बाते करने वाले उस्ताद मेरी जान के सिर्फ एक मौका है इसे बेस्क मत होने देनो बोपी जलाओ बोपी जलाओ यह तो कमाल का था वो यह नहीं लगता कमान सच में कमाल था पर हमें इस लग नहीं मिल पाया जरत देखो तो यह वापस आ गया जो होता है अच्छे के लिए ही होता है इलाए मैंने तुमसे कहा था ना तुम्हारे इस लग्स इतने पाव़फुल है कि तुम्हारा ब्लास्टर उसका प्रेशन नहीं हैंडल कर सकता है आज नहीं तो कल तो हो नहीं क्या आक्टि काई है क्वेसमें इसमें तो अक्षा आख्या्यू हूं तुम्हें क्या लगता है यह कब तक ठीक हो जाएगा को मुझे लगता है शार्द कभी नहीं है मैं बहुत से ब्लास्टर्स को जल्दी ठीक कर सकता हूँ पर इसके लिए एक एक्सपर्ट लगेगा और मैं ऐसे ही किसी को जानता हूँ जो ये कर सकता है रेड होक ये नाम तो सुना हुआ लगता है जरूर सुना होगा सारे बैतरीन स्लिंगर्स उनके पास ही जाते थे तुम्हारे डैड भी उसका नाम काफी फेमस है जी और साथ ही उसका घुसा भी मैं किसी नए दोस्ट को नहीं ढून रहा मुझे पस अपना ब्लास्टर ठीक करता है हमें बहां ले चलो प्रांटो मेरे पिछु आओ ये है क्वाइट लॉन रेड होग का घर तुमने तो कहा था ये जगा अच्छी होगी अच्छी थी तो सही लगता है यहां के लोग बड़े शर्मीले हैं अरे प्रांटो को पता है क्या करना है जी हेलो लगता है बहुत शान्थ किसम के भी है तुम भी शान्थ हो जाओगे अगर तुम उनके नीचे रहोगे गुर्नियू कर स्लक्स अगर ये स्लक्स नीचे गिर गए तो ये फट भी सकते हैं उनके नीचे रहना तो बहुत मुश्किल होता होगा हमें इन्सलक्स से कोई प्रॉब्लम नहीं है प्रॉब्लम है सिर्फ हूला गैंग से जो हमें चैन से जीने नहीं देती हूला क्या हूला गैंग चलो चले दोस्तों हेई तुम क्या देख रहे हूँ तुमहरा आटवर्क क्या वो एक बुढ़ीया है बढ़िया है तुमहें शाहे तमींच की ज़रॉष है क्योंकि तुम उससे बात करे हूँ जो इस बेकार कस्बे को चला रहा है मैं इस बात को याद रखूंगा जब मैं इसे चलाओंगा क्या तुम इससे अपने इस तूटे हुए ब्लास्टर से लड़ोगे मैं तुम्हें जानता हूँ तुम वो ने शेन हो ना निकल जाओ यहां से हम हूला गैंग से हैं ब्लाक इंडस्ट्रीज के ओफिशल इंप्लॉईज इसका मतलब तुम्हें हमसे पंगा नहीं लेना चाहिए क्योंकि हमसे पंगा लेना मतलब डॉक्टर ब्लाक से उलचना ओ तुम उसके फिक्र मत करो ब्लाक से तो मुझे पहले से ही प्रॉब्लम है लगता है टीम के बगार तुम कुछ भी नहीं कर सकते फिर तो तुम्हें मुझे एक मुकाबले में हराने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी मैं तुम्हें चालेंज करता हूँ लगता है तुम थोड़े से पागल भी हो मैं डॉक्टर ब्लाक के लिए क्याम करता हूँ तुम से लड़कर मैं अपना समय के उपर बात करूँ अगर तुम जीते तो मेरे स्लक्स तुम्हारे हुए सारे के सारे सारे के सारे अगर तुम्हारे तो तुम यहां से चले जाओगे मुझे मन्जूर है अपने स्लक्स मुझे देने के लिए तयार रहो एलाई, क्या तुम सच में बवपी और बाकी के स्लक्स को दाव पर लगाना चाहते हो, हाँ? यह बात तुम्हारे दिमाग में भी आई होगी जब तुमने उसे चैलेंज किया था, है न? हाँ, पर सब ठीक होगा, मेरे पास एक प्लान है क्या आवाद है, इसके पास एक प्लान है प्लान क्या ही? जीतना यह यलो, अब तुम ये बहाना नहीं बना सकते के तुम्हारे हाथ में टूटा हुआ बलास्टर था शुक्रिया, वैसे भी, तुम्हें हराने के लिए मुझे सिर्फ आधा व्लास्टर चाहिए क्या ख्याल है? इतना भी बुरा नहीं था चलो देखे मैं इसे बहतर कर सकता हूँ या नहीं तुम हार गए, तुम हार गए वा, तुम्हें कमाल कर दिया दोस्ट बहुत अच्छे ट्रिक शॉट्स, बेस्ट टू आउट आप त्रे नहीं तुम नहीं मेरे फ्लरिंगो से तुम्हारे स्लग्स मुकाबला नहीं कर सकते चलो देखते हैं ये फ्रोस्ट क्रॉलर क्या करता है जो पहले उस खंबे को हिट करेगा वो जीतेगा शुरू करो टू सेरो फिर से वो मैटन नहीं करते हैं खेल खत्म जो जीता वही सिकंदर दोस्त मैं जीत चुका हूँ और वो भी छे शॉट्स पहले ये गुफा ग्रिन्यूकर स्लक्स से भरी पड़ी है जो भी सबसे ज्यादा गिराएगा वो समझो चीत गया नहीं वो स्लक्स केसी को नुक्सान नहीं पहुचा रहे हैं मुझे इस से क्या वो तो सिर्फ स्लक्स है अब तुम यहां से जा सकते हो सिर्फ एक तुम ही बचे हो तुम किसी काम के नहीं हो तुम नहीं भटते हो और नहीं किसी को जमा सकते हो तुम कुछ नहीं कर सकते बस बेकाल हो अब जनल रुक जाओ तुम्हें इसके साथ ऐसे पेश नहीं आना चाहिए बहुत हुआ अब मैं तुम्हें नहीं चोड़ूगा चलो लड़े क्या तुम मुझे फिर से वो ब्लास्टर दे सकते हो अब तो तुम कहें क्या करू मेरे कोई भी स्पीड नहीं पकड़ पा रहे हैं कोड मुझे बूस्ट अब चाहिए जीगा दोस्ट है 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 लगता है उनको गिरानी के लिए इतना काफी नहीं है अगर तुम इंट्रेस्टेड हो तो नेरी टीम में आ सकते हो तुम्हारा स्वागत है तुम सबने बहुत बड़ी कालति की है अब डॉक्टर ब्लाक तुम्हें नहीं छोड़ेगे वो सरूर वाप्पिसाएंगे और हम उनका इंतजार करेंगे अब क्या हम रेड हुक से मिलने चले मिस्टर रेड हुक मैंने कितनी बार तुमसे कहा कि मुझे परिशान मत करो तुमने कुछ सुना सरे हम वो नहीं जो आप समझ रहे हैं हम तो यहां सिर्फ ब्लास्टर ठीक करने आएख तुम वो हूला गैंग वाले तो नहीं हो ना नहीं हम तो वहें जन्हों ने उन्हें यहां से भगाया तो आप भी रेड हुखाएं एक सवाल है क्या हुख मिलने से पहले आपका नाब रेड हुख पड़ाई आबाद में और क्या यह हुख रेड था जब आपको मिला यह प्लीज सो मुझे आपकी मदद चाहिए ठीक है अंदर आ जाओ तुम ने मुझे लंच के वक्त डिस्राफ क यहां क्या वाद है मुझे भी भूख लगी आई जी जो आपको मुझे नहीं लगा था कि अब भी इस तरह क्या त्यार बनते होंगे नहीं बनाते हैं बताओ तुम्हें क्या चाहिए और निकल जाओ यहां से मेरे पास कुछ स्लग्स है जिन्हें शूट करने के लिए मुझे ब्लास्टर चाहिए क्या तुम्हारे पास इतने ही इस लक्स है जाओ निकल जाओ यहां से हम कहीं नहीं जाएंगे किसी को तो इस शहर की रक्षा करनी होगी तुम जाने पहचाने लगते हो क्या पक्का हम पहले मिले हुए हैं मुझे तुम्हारा ब्लास्टर दिखाओ वह आप ठीक कर सकते हैं ये एक मिनिट प्लीज अलगता है कि इस आद्मी से प्यार से बाता करनी चाहिए पर कोई बात नहीं प्रॉंटो जानता है कि इसे कई से मना नहीं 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 किया और वापसमत आना शायद उसे मनाना मुश्किली नहीं नाम उनकी था या उसे तुम्हें ही मनाना होगा वरना तुम्हारा कच्छुमर बन जाएगा मौरिस ये आखिर है कौन नया अदमी है इसका नाम बिली है हमने इसे कॉइट लॉन गुफा में भेजा था रेडो को समझाने के लिए अच्छा तो क्या वो लोग हमारा कहना नहीं मान रहे वो लोग नहीं वो नया शेन नहीं मान रहा ऐसे अकट रहा था जैसे वो जगे उसकी हो और उसने तुम्हारा यहाल किया तुम्हें मेरी मद़द चाहिए मैं भी आपसे मदद में मागने आया थू तुम्हारा नाम बिली है न? तुम शेन से अपना बदला ले सकते हो मैं तुम्हें और तुम्हारे दोस्तों को और खतरनाक स्लक्स दोंगा गूल्ड स्लग्स क्या तुमने कम ही देखे हैं पर उनके बाहने में सुना जरूर होगा सोचो अगर तुम्हें एक ऐसा स्लग मिले जो सबसे ज्यादा ताकफ़र हो जिसे पर्खा नहीं जा सकता पर वो तुम्हारे नुक्सान की भरपाई अच्छी तहां से करेगा कि एक शेन भी इन गूल्ज के सामने नहीं टिक सकता अब तुम्हारे बेकार स्लग्स में से तुम किसे गूल बनाना चाहोगे शेहर के लोग फिर से पहले की तरह खोश हैं इतने सारे विस्फोटक्स लग्स के साथ रहना आसान काम नहीं है प्रॉंटो कहां है रे धुक के यहां अब तक माफी मांग रहा है पर उसके लिए वक्त नहीं है वो हुला गैंग वापस आ रही है वापस आओ ये तुम्हारा शेहर है वो लड़ना क्यों नहीं चाहते इस शेहर का नाम कॉयट लॉन है याद है ना अब हमें ही इस शेहर को बचाना होगा उससे पहले तुम्हें अपने ब्लास्टर को ठीक करना होगा उमीद है शायद प्रॉंटो उन्हें अभी तक मना कि निकल जाओ मेरे घर से देखिए मुझे माफ कर दीजिए मैं आप के लिए कुछ भी करने को माई यार हूँ खत्म हो गया प्रॉंटो पता है हूला गैंग वापस आ रही है मिस्टर रेड हुक क्या आप मेरा ब्लास्टर ठीक करेंगे यह नहीं नहीं ठीक है तो मैं बिना ब के लिए मुकाबला कर रहा था वो भी सिर्फ कुछ लक्स और एक स्लिंग्शॉट से पता नहीं था उसका बेठा भी है पापा मुझे इन सबसे दूर ही रखना चाहते थी तुम ने उनकी जगा पूरी तरह से ले ली तुम ब्लाक का मुकाबला करना चाहते हो मैं हर किसी से लड़ूंगा जो इस दुनिया में बुराई फैलाएगा तो फिर तुम्हें इसकी जरुवत पड़ेगी मैंने ऐसे सिर्फ दो बनाए थे पहला तुम्हारे बापा की पास था पता नहीं आपका शुक्रियादा कैसे करो बिल्कुल अपने बापा की तरह बनकर आप हम लोगा उस हुली गैंग का धटके मुकाबला करेंगे और अगर आप इसमें हमारी मदद करेंगे तो हम जरूर जीतेंगे ना मैं तुम्हारी मदद करता पर मुझमें अब लड़ने की ताकत नहीं है आपने हमारी बहुत मदद की है अब मैं इसे अंजाम दूंगा चलो चले प्रॉंटो आप बहुत बहुत शुक्रिया मियां आपका शुक्रिया जाओ उन्हें हरा दो बच्चे क्या सब तैयार है मैं तो फाइदा हो तो ही तैयार होया था चलो इन जोकरों से हमेशा के लिए छुटकारा पाएं अब मेरे पास नया ब्लास्टर है कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए अब तुम मेरे हाथ से नहीं बचोगे चलो देखते हैं शूट करो यह तो कमाल का है कोशिश करो के उनके स्लक्स वेस्ट हो तुम हरी बारी जुम्स अच्छा शॉट था ट्रिक्सी वो तो हमेशा होता है फोड़ा नहीं अच्छा को प्थर को किरा दो हमारे पास लक्स कम हो रहे हैं अच्छा है अच्छा पता नहीं कहां वह हो गए जंग अभी खत्म नहीं हुई है शैन मेरे पास अब भी एक गोल है ठीक है छोटू अब तुम्हारी बारी है हमें निराश मत करदा वो बिकार स्लग अब तो तुम्हार गए तुम्हार के साथ हैं तुम्हारा ये काम है तुम एक हीलर हो यह क्या दो और आउम्हार है तुम्हार को क्या किया वो स्लग अमें गूल नहीं है तो तुम्हारा ये काम है, तुम एक हीलर हो ये कोई ऐसा वैसा हीलर नहीं है इलाई, उसके पास पहले से ये वो ताकतवर गूल्स है एक हीलर? ये नहीं हो सकता वापस चलो बुरे लोग हार गए, हीलाई को नया ब्लाक्टर मिल गया, आज का दिन इतना बुरा भी नहीं था और हमें एक नया और अनोखा स्लग मिल गया तुम्हें पता तो होगा ही कि हीलर स्लग स्लग्टरा में बहुती कम पाए जाते हैं, है ना? क्या वाकरी? आहा, शुक्रिया, शुक्रिया, यह तो प्रट्टों के बाए हाथ का खेल था राजी उन्हें शुक्रिया कहो दोस्त आहा, शुक्रिया, आहा, शुक्रिया जी आहा, शुक्रिया, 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 शुक्र